जय माता दी दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने पसंदीदा चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्तों, कल दिल्ली बाज़ार ने बहत्तर के साथ खेल शुरू किया। फरीदाबाद सड़सठ, गाज़ियाबाद में पचपन का जोड़ा, गली में सैंतालीस और दिसावर ने आज सुबह चौंतीस खोली है। हमने जो कल अंक गणित रखा था उसके हिसाब से अगर आप ओल्ड एज जोड़ियों की बात करोगे तो गली में मैंने बहत्तर निकाली थी सत्ते के साथ, जो कि दिल्ली बाज़ार में पहुंच गई थी। अगर आपने ओल्ड एज जोड़ी दिल्ली बाज़ार से शुरू करी हो तो आपको बहत्तर में सफलता मिली होगी, अन्यथा आपको गली में satta दिया था कि भैया यहाँ पर आपका satta खुलने के चांस बन रहे हैं तिहत्तर के ऊपर, बहत्तर के ऊपर, satta आपका यहाँ पर पास रहा है। इसके अलावा कहीं पर कुछ पास नहीं हुआ। चीज़ें मैं देख रहा हूँ, बड़े ही शांत तरीके से देख रहा हूँ चीज़ें कैसे कट रही हैं, कैसे हम उस पर और ज़्यादा अच्छे से पकड़ बना सकते हैं। हर एक चीज़ को बारीकी से नोट किया जा रहा है। इसी कारण आज विद लोकेशन गेम नहीं बताई जा रही। आज सिर्फ और सिर्फ दो चार मिनट की चर्चा, उसके बाद आपको तीन चार जोड़ियां बता दूंगा कि भैया यहाँ से चांस बन रहा है, अगर खेलनी हो तो खेल लेना, वरना आज खेल को रोक दोगे तो भी कोई समस्या वाली बात नहीं है। आपको पता है, अगर आप साइकिल चलाना सीख रहे हैं या फिर बाइक चलाना सीख रहे हैं या फिर कार चलाना सीख रहे हैं, सबसे पहले आपको ब्रेक मारना सिखाया जाता है कि भैया अगर तू तेज़ चलाएगा तो भी तेरी ब्रेक ज़रूरी है, अगर तू धीरे चलाएगा तो भी तेरी ब्रेक लगना ज़रूरी है। अगर आदमी एक्सीलेटर पे पैर दबा दे और एक्सीलेटर दबा दे एकदम हाथ से बाइक के लिए और उसे ब्रेक मारनी ना आती हो तो आप भी समझ सकते हैं कि कितना डैमेज हो सकता है उसको खुद को भी, उसके जो सामान है, गाड़ी है, बाइक है या जो भी है, उसको भी कितना सामान को नुकसान हो सकता है और उसको भी कितनी चोट लग सकती है। दोस्तों, चीज़ें अगर आपको सही समय पर रुकना आता हो, सही समय पर चलना आता हो, तो जायज़ सी बात है कि आपसे बड़ा खिलाड़ी कोई नहीं हो सकता। वीडियो बनाने में, अंक गणित को रोज़ दो चार जोड़ियां बढ़ाने में किसी का आपको पता है कोई जाता नहीं है। मैं चाहूँ तो रोज़ाना पंद्रह बीस जोड़ियां कर दूं, ना तो आप मेरा हाथ पकड़ लोगे ना मेरा पेन पकड़ लोगे। आप देखोगे अगर आपकी मर्जी होगी तो, नहीं देखोगे तो आपकी मर्जी होगी। लेकिन जब हम परिवार बोलते हैं ना अपने आप को, जब हम एक दूसरे का भला सोचते हैं ना, तो उसमें फिर हम भले वाली बातें करते हैं, उसमें हम अच्छी बातें करते हैं जो हमें एक दूसरे को फेवर करे। आज जिस प्रकार से अंकगणित खुला हुआ दिख रहा है, बहत्तर, सड़सठ, पचपन, सैंतालीस, चौंतीस जोड़ियाँ इसके ऊपर भी बनती हैं। जोड़ियाँ कल भी बनी थी, जोड़ियाँ कल भी बनेंगी, जोड़ियाँ अगले महीने भी बनेंगी। जोड़ियाँ कभी नहीं रुकती, हमेशा आपको कहीं ना कहीं ऐसी चीज़ दिखती रहेगी कि यार इससे तो ये वाली जोड़ी कनेक्ट करती है, इससे तो ये वाली जोड़ी कनेक्ट करती है, लेकिन वो खुल रही है या नहीं खुल रही ये मैटर करता है। आपको मैंने गेम बताया, वो नहीं खुला, ये मैटर करता है। आपको मैंने गेम बताया, वो दो जगह पास हो गया, ये मैटर करता है। तो ये सब चीज़ें आती कहाँ से हैं? ये सब चीज़ें आती हैं धैर्य धारण करने से। ये सब चीज़ें आती हैं जब आपका दिमाग संतुलित होता है, जब आपके कर्म संतुलित होते हैं कि आपको पता है कि चीज़ें कैसे करनी है। कल मेरी दिल्ली बाज़ार में बहत्तर पास हुई, मैंने भी खेली थी, ठीक है। उसके बाद मेरे पास थोड़े से पैसे आ गए, तो जो भी गेम थी, ये वाली जो भी गेम थी, सब मेरी भी पिटी है, जैसे आपकी पिटी है ना, ऐसे मेरी भी पिटी है। क्यों पिटी है? क्योंकि दो चार पैसे यहाँ से आ गए, उसके बाद मैंने भी अपना खेल वैसे ही चलाया कि यार हाँ गेम पास हो सकती है, फ़ायदा तो हो ही चुका है, अब अपना खेल सकते हैं, बेफिक्र होकर खेल सकते हैं। लेकिन गेम आपके भी फेल हुए, मेरे भी फेल हुए। तो ये चीज़ें होती हैं। अगर आप एक गेम पे प्रॉफिट लेके रुक जाते हो, बहुत शानदार बात है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है तीसरी गेम में या चौथी गेम में या फिर पांचवी गेम में या फिर प्रॉफिट ही नहीं आता। आपको मैंने समझाई ना सारी चीज़ें। तो चीज़ें गलती मैं भी करता हूँ, और अगर मैं गलती कर रहा हूँ ना तो उन गलतियों से सीख कर आपको समझा सकता हूँ, आपको बता सकता हूँ। जवाहरलाल नेहरू जी की एक बात है कि अगर आप सभी चीज़ें, सभी एक्सपेरिमेंट अपने ऊपर करके देखोगे तो जीवन आपका बहुत छोटा पड़ जाएगा। इसलिए हमेशा याद रखिए, दूसरे की गलती से भी सीखना चाहिए। दूसरे के जो एक्सपीरियंस होते हैं, दूसरे के जो अनुभव होते हैं, जब वो हमें साझा करता है ना, तो उनसे हमें कुछ सीख लेनी चाहिए। तो अगर मैं आपके लिए यहाँ पर कुछ काम कर रहा हूँ ना, तो मेरे अनुभव शायद शायद आपसे थोड़े ज़्यादा होंगे, जब भी मैं आपको समझा पा रहा हूँ, बता पा रहा हूँ। बाकी आप भी जानते हैं मेरे ऊपर कितनी राम जी की कृपा है, परमात्मा ने कितनी कृपा बरसा रखी है, कैसे आपके लिए सफलताएं आती हैं, कैसे बढ़िया से बढ़िया काम आपके साथ साझा किया जाता है। तो दोस्तों, यहाँ से मुझे लगता है कि अगर आपका कुछ खेलने का मन करे, आपको लगे कि बाबा जी कुछ थोड़ा बहुत हो जाए, तो टॉप जोड़ी के रूप में थोड़ा सा प्रसाद स्वीकार करें। परमात्मा की कृपा रही तो वो आपको मिठास भी देगा, वो आपको स्वाद भी देगा। और अगर परमात्मा की कृपा नहीं रही तो फिर आप भी जानते हैं चीज़ें फीकी फीकी चलती रहती हैं, और कभी-कभी फीका भी खा लेना चाहिए, फ़ायदेमंद रहता है। जैसा अंक गणित है नीचे, मुझे लगता है कि छः आपकी रिपीट खुल सकती है पंजे के साथ, और छः आपकी जीरो के साथ भी बन रही है। अगर आपको समझ में आती हो, क्योंकि जीरो कल नहीं खुला हुआ, पंजा खुला हुआ है, तो ये पंजा आपको वापस आते देखने को मिल सकता है। तो पैंसठ आपकी बेस्ट रहेगी और साठ रहेगा बैकअप। चीज़ों को इस तरीके से भी करना सीखिए। हम कई बार राशि में भी गेम कटते देखते हैं, कई बार गेम आगे पीछे कटते देखते हैं, तो चीज़ें होती रहती हैं। फरीदाबाद में कल दुग्गी रखी थी, सत्ता आ गया, परसों सत्ता रखा था, दुग्गी आ गई, तो चीज़ें कट रही हैं, कोई बात नहीं। तो ये चीज़ें आपके लिए थोड़ी सी इस तरीके से भी की जा सकती हैं। साथ में आपका जो एक और चीज़ बढ़िया रहेगी वो ये रहेगी कि भैया कई बार देखा गया है कि सैंतालीस खुलने के बाद सैंतालीस का ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहता है, दोबारा से खेल में जुड़ जाती है वो। आपने दिल्ली बाज़ार में सैंतालीस देखी होगी, अगले ही घड़ी श्री गणेश सैंतालीस दोबारा से खुली थी। तो मैं इन सब चीज़ों पे ना बड़ा ध्यान रखता हूँ कि कौन सी जोड़ी कहाँ रिपीट हो सकती है, कैसे रिपीट हो सकती है। तो सैंतालीस जो कि मुर्दा जोड़ी है उसके खुलने के चांस बन रहे हैं। अगर समझ में आता हो तो इस्तेमाल करेंगे, अगर समझ में ना आता हो तो छोड़ देंगे। क्योंकि जब हमने सैंतालीस रखी थी तो कंपनी ने संतानवे खोली, कंपनी ने इसकी राशि का खेल मारा। कल हमने सैंतालीस छोड़ी है तो फिर कंपनी ने इसका इस्तेमाल कर लिया है। तो जो कंपनी अभी हमारे साथ कर रही है उन सब चीज़ों पर मेरी निगाह है, एकदम बढ़िया से देख रहा हूँ, सोच रहा हूँ कि चीज़ें और अच्छी कैसे करूँ। इसीलिए आज ज़्यादा कुछ नहीं बता रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ कुछ खास चीज़ें बता रहा हूँ जिससे कि आपका थोड़ा सा हित सद सके, थोड़ा फ़ायदा हो जाए तो बहुत बढ़िया बात है। वरना आप भी जानते हैं मैं किसी का फ़ायदा और किसी का नुकसान कराने में समर्थ नहीं हूँ। जो भी कृपा होती है वो सब परमपिता परमेश्वर के द्वारा होती है। जो भी कर्म होते हैं वो आपके और मेरे होते हैं। अगर आप अच्छे से खेलेंगे तो अच्छा फ़ायदा होगा, अगर आप लापरवाही से खेलेंगे तो नुकसान होगा। तो उसमें इसका मतलब ये नहीं होता कि भैया kundu baba ने नुकसान करवा दिया, नहीं नहीं नहीं, आप इस बात को गलत सोच रहे हैं। आपको फ़ायदा होता है आपकी वजह से, आपको नुकसान होता है आपकी वजह से। बाकी जो भी कृपा है आप पर और मुझ पर ऊपर वाले से आती है, वहीं से सारी कृपा बरसती है। जो अगली जोड़ी रह सकती है वो रह सकती है चवालीस की। चवालीस का जोड़ा आपको अगर पसंद आता हो तो देख लेना, ठीक है, ये आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, एक बार ये देख लेना। साथ में आधी राशि में अगर बात करोगे तो चौवे पे नहला मजबूत रहेगा। कल नहला खुला नहीं था, लेकिन नहला खुलने के आज चांस रहेंगे, समीकरण अच्छे हैं तो इसीलिए उनचास भी बहुत बढ़िया है। दो और एक तीन और एक चार एक पाँच, पाँच जोड़ियां हैं जिसमें से एक है आपका जोड़ा। सैंतालीस रिपीट की है, उनचास खुलने के चांस बन रहे हैं, पैंसठ साठ का चांस बन रहा है। बड़े ही सिंपल शब्दों में जोड़ियां आपके सामने रख दी हैं। इन जोड़ियों का खास थोड़ा सा रह सकता है प्रभाव आज के खेल में, तो ही आपके साथ साझा करिए, वरना इन जोड़ियों को भी मैं आपके साथ साझा नहीं करता। जो मैंने बातें बताई हैं, अगर आप इन बातों को ठीक से सुनोगे, ठीक से समझोगे, अपने जीवन में अप्लाई करोगे, तो मैं आपको गारंटी के साथ बता सकता हूँ, और ये बात आप भी समझते हैं, गारंटी की तो कहीं बात ही नहीं आती। ये चीज़ें आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी, ये चीज़ें आपको निजी ज़िंदगी में भी, सट्टे से अलग आपको निजी ज़िंदगी में भी फ़ायदा ही दिलाएंगी। क्योंकि जो अच्छी बातें होती हैं ना, वो हमारे जीवन में सुख लेके आती हैं और जो गलत बातें होती हैं वो हमारे जीवन में दुख पीड़ा लेकर आती हैं। तो इसलिए अच्छी बातों पर ध्यान दीजिए, अच्छी चीज़ों पर ध्यान दीजिए, आपका जीवन सुखमय होना शुरू हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये जो वीडियो मैंने बनाया है, ये जोड़ियाँ मैंने बताई हैं, ये आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। परमपिता परमेश्वर की कृपा इन जोड़ियों पर बरसे, आपके ऊपर बरसे, आप हमेशा खुश रहें। इन्हीं शब्दों के साथ वीडियो समाप्त करते हैं। कल जब हाजिर होंगे ना तो कुछ बेहतरीन होगा हमारे पास जो सफलताएं लेकर आएगा, जो विद लोकेशन काम करके जाएगा। तो दोस्तों इन्हीं शब्दों के साथ वीडियो समाप्त करते हुए कल फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी भाइयों को राम राम, नमस्कार, ढेर सारा प्यार।